मुहरम के जलूस में शामिल होने के लिए आय उटो को पुलिस पर शासन दवराव वापस भेजने से नाराश शहर भर के इमाम चोकवा जलूसों के मतवली वा अन लोग विरोध करने के लिए बुद्वार को इमाम बाड़ा स्टेट पहुंचे सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे एटेम सिटी राकेश कुमार शिरवासतो, سपी सिटी डाक्टर कौस्तुप, छेतरा धिकारी, कोतवाली वीपी सिंग, कोतवाली थाना परभारी जैदी पर्मा, राजगार थाना परभारी राकेश कुमार पांडे, वाईलाइउ के वारता कर समझाया कि जल्दी इस पर निर्डल लिया जाएगा इस मौके पर A.D.M.C.T. राकेश कुमार शिर्वास्तों ने बताया कि महरम के जलूस से में उटो के शामिल होने के सम्बन में दिलादिकारी से बात करने के बाद ही कोई निर्डल लिया जाएगा इस मौके पर A.D.M.C.T. राकेश कुमार शिर्वास्तों एस पी सिटी डाक्टर कौस्तुप सहित पुलिस और परशास निकादिकारी मौजूद रहे इस सम्बन में गुरकपूर नियूस से बात करते विए A.D.M.C. राकेश कुमार शिर्वास्तों ने कहा और दूसरी जियता है दिने बदार एक शिर्वास्त थी करते हैं अब पिछले अगले साथ के एक्षिन दोते हैं अब पिछले अगले साथ करते हैं आप साथ कुमार बदर में पिटिक खतम दे हैं प्रेस निकाले में पेपर में टाले तरहीं है अब आप हम लोगे निए नियुक्त नहीं होगा जी चलो जी जली तुम्हें ओत रहेगा अभी बारता की यही है और कोई अंकिन नेड़ा नहीं अभी बारा स्टेट में जो बैठक हुई है निया साथ के साथ कुछ मुतवल्लियों का यह कहना है कि प्रतिवंद कई जनकोदों में रगा हुआ है इसके संबंद में निर्णाय जिलादिकारी और एस्पी सहाब के साथ बैठक आयोजित की जा रही है पूट भी एक पालतू जानवर की शेणी में नहीं आता है और शोर गुल और जो भील भाल में रहने का आदी नहीं है वो एक जानवर ही है और उसके वेवार में किसी भी तरह उसकी अक्टिविटी में आप रत्याशित परिवर्थन हो सकता है और उससे जनहित और किसी को भी नुकसान हो सकता है चोड भी लग सकती है जान भी जा सकती है वो आखिर एक जानवर है उसमें नियंतर्ण थोड़ी है वो लाइन आडर और वो थोड़ी वो जानता है कि क्या करना है मीटिंग में अभी कोई निर्णे नी हुआ उसकी एक लिए बैठक तैकी जा रही है उसके बैठक के बाद ही निर्णे हो आज ही फाइनल हो जाए